इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Mohta Ayurved Erand Pak Granules Erand Pak अरंडी के तेल के पौधे यानी कि रिसिनस कम्युनिस के बीज से बनी एक पारंपरिक आयुर्वेदिक दवा है। इसका उपयोग आमतौर पर कब्ज को कम करने और मल त्याग को बढ़ावा देने के लिए किया जाता है। बीजों को भूना जाता है और फिर गुड़, घी और मसालों जैसी अन्य सामग्री के साथ पीसकर एक मीठा और चिपचिपा पेस्ट बनाया जाता है। एरंड पाक अपने रेचक गुणों के लिए जाना जाता है और आयुर्वेद में इसका उपयोग पाचन संबंधी लाभों के लिए किया जाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, रेचक। एरंड पाक का व्यापक रूप से कब्ज से राहत के लिए प्राकृतिक रेचक के रूप में उपयोग किया जाता है। यह मल त्याग को उत्तेजित करने और नियमितता को बढ़ावा देने में मदद करता है। दो, त्वचा की देखभाल। यह अपने मॉइस्चराइजिंग और पौष्टिक गुणों के कारण त्वचा देखभाल उत्पादों में एक आम घटक है। एरंड पाक शुष्क त्वचा को शांत करने, सूजन को कम करने और त्वचा की लोच में सुधार करने में मदद करता है। तीन, बालों की देखभाल। एरंड पाक बालों के स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद है। इसे बालों को मॉइस्चराइज और कंडीशन करने, बालों के विकास को बढ़ावा देने और रूसी को कम करने के लिए खोपड़ी पर लगाया जा सकता है। चार, दर्द से राहत। एरंड पाक का सामयिक अनुप्रयोग जोड़ों और मांसपेशियों के दर्द के लिए दर्द से राहत प्रदान कर सकता है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो सूजन को कम करने और असुविधा को शांत करने में मदद करते हैं। पाँच, प्रसव पीड़ा प्रेरित करना। कुछ मामलों में एरंड पाक का उपयोग गर्भवती महिलाओं में प्रसव पीड़ा प्रेरित करने के लिए किया जा सकता है। हालांकि ये केवल एक स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर की देखरेख में ही किया जाना चाहिए। छह, घाव भरना। एरंड पाक में रोगाणुरोधी गुण होते हैं जो संक्रमण को रोकने और घावों, कटने और घावों के उपचार को बढ़ावा देने में मदद कर सकते हैं। सात, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल विकार। इसका उपयोग पारंपरिक चिकित्सा में गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल विकारों जैसे चिड़चिड़ा आंत्र सिंड्रोम यानी कि आईबीएस और पेट के अल्सर के लक्षणों को कम करने के लिए किया जाता है। आठ, मॉइस्चराइजर और लिप बाम। अपने कोमल गुणों के कारण एरंड पाक को शुष्क त्वचा के लिए मॉइस्चराइजर के रूप में और फटे होंठों के लिए प्राकृतिक लिप बाम के रूप में लगाया जा सकता है। नौ, सूजन रोधी। एरंड पाक में रिसिनलिक एसिड होता है जो सूजन रोधी प्रभाव प्रदर्शित करता है। इसका उपयोग गठिया और गठिया जैसी स्थितियों में सूजन को कम करने के लिए किया जा सकता है। दस, समाप्ति तिथि की जांच करें और निर्माता द्वारा दिए गए किसी भी विशिष्ट भंडारण निर्देशों का पालन करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।